हेलो दोस्तो आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो मैं सिवम अपने यूटूब चैनल कैपकन सिवम पे स्वागत करता हूँ दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको वाटसप से रिलेटेट एक ऐसी कमाल की ट्रिक बताएंगे जिसे अगर आप यूच करोगी तो आपके लिए बहुत ही यूचफुल होगी वो दोस्तो कौन सिवम पे ट्रिक है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर ही बताऊंगा कि वो ट्रिक कैसे यूच करते हैं और कैसे इस्तिमाल की जाती है जैसे दोस्तो आप अपने वाट्साप पर जाते होंगे वाट्साप पर जाने के बाद अपने थीडोट पर किलिक करते होंगे थीडोट पर किलिक करने के बाद आपको सेटिंग पर किलिक करते होंगे setting में click करने के बाद आपको अपने account पे click करते हैं account पे click करने के बाद कभी आपने सोचा है कि two step verification WhatsApp में two step verification से क्या होता है वही मैं आपको बताऊंगा कि WhatsApp में two step verification से होता क्या है दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि हम अपना WhatsApp account बंद कर देते हैं ठोड़े दिन या थोड़े कुछ दिनों के लिए या हमारा मुवाइल नमर हमारे यहां से खो जाता है क्योंकि अगर आपके मोबाइल में OTP नहीं आ रही है यानि कि दूसरे का नंबर है तो आप कैसे OTP लेंगे वो आप कॉल मी करके OTP ले सकते हैं तो ऐसे दोस्तो आपका WhatsApp है क्वी हो सकता है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अपने WhatsApp को हमेशा के लिए बंद करना चाहते हो या कुछ दिनों के लिए बंद करना चाहते हो तो दोस्तो आपका WhatsApp बंद हो जाएगा और आपका WhatsApp कोई नहीं open कर पाएगा चाहें वो आपके ही mobile में हो चाहें दोस्तो आप किसी के भी mobile में वो करता हो या वो अपने mobile में login करना चाहे तो वो कैसे क्यों नहीं कर पाएगा वही मैं बताऊंगा इसलिए वीडियो को थोड़ा सा भी skip मत करना नहीं तो आपको नहीं पता चलेगा कि आखिरकार अपने WhatsApp को secure कैसे करते हैं हमेशा के लिए आप अपने WhatsApp को save कर सकते हैं वो कैसे दोस्तों आपके mobile से delete भी हो जाता है या आप delete करके किसी को भी दे देते हूं अगर वह वंदा आपका WhatsApp login करना चाहेगा कि देखें यार कि हमारा दोस्त WhatsApp पर किसे किसे chatting करता है या दोस्तों क्या क्या करता है तो वह login ही नहीं कर पाएगा और आपके WhatsApp की पूरी की पूरी details नहीं देख पाएगा तो चलो video कर लेते हैं start और जान लेते हैं to step diary vacation के बारे में कि आखिरकार इसे enable कैसे की जाता है तो चलो video कर लेते हैं start टाट के पहले आभी तक video को लाइक नहीं किये हैं तो and have like like करने के बाद आपको video की नीचे Rediał का button मिल जाएगा आप उस पर टच करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए यानि उसे काला कर दिजिए बगल में आएका बेल आइकन घंटा आप उस पर टच करके और पर किलिक कर लिजिए इतना काम करने के बाद दोस्तों यह कमाल की ट्रीक आपको कैसी लगी हमें जरूर बतान बीज़गे आप यहां पर हुआ कक्ली करने के बाद आपको के कर देना है जैसे पर किलीक कर देना हो उसके बाद को आपको इकाउंट कर देना हाउ एक काउंट पर कղिक करने के बद आपको मिल जाएता तो स्ञेट यहाद बना रहता हो अब यहाद को यहाँ बना रहता है पर यहाँ यहाँ पर इमेल डालने से कि अगर आप कभी अपना ये पिन भूल भी जाते हैं तो आप अपने इस पिन को forget कर सकते हो जो आपकी OTP दोस्तों इमेल पर जाएगी वादा कि उस नमबर पर नहीं जाएगी तो आपकी OTP इस इमेल पर जाएगी अप फिर उसके बाद आप यहां से अपने इ इमेल आपको फिर से डाल देनी है जैसे ही आप सेपे किलिक करोगे तो यह सेटिंग आपके मोबाइल में इनेबल हो गई आप देख सकते हैं तो इसे इनेबल करके रखते हो तो आपका WhatsApp हमेशा के लिए सेप रहेगा और आपके बिना कोई भी आपका WhatsApp लोगिन नहीं कर सकता अगर अगर दोस्तो इस सेटिंग यानि कि टू इस्टे वेरिफिकेशन को आप डिसेबल करना चाहते हैं तो यहां से आप डिसेबल भी कर सकते हैं और दोस्तो अगर आप पिन चेंज करना चाहते हैं तो आप यहां से लगाते हैं WhatsApp में टू इस्टे वेरिफिकेशन को को यहीं पर डालना पड़ेगा तभी आपका वार्टसहब ओपिन होगा तो दोस्तों मैं यहाँ पे डाल के आपको दिखा देता हूँ जो तो मैं ने पिन डाल लिया आप देख सकते हैं हमारा वार्टसब ओपिन हो गया जब तक आपका यह पिन नहीं पडेगा तो आपका WhatsApp किसी के mobile में लॉग इन ही नहीं होगा और आपकी वो details नहीं देख पाएगा तो यह थी आज की कमाल की trick जिए अगर आप WhatsApp यूज करते हैं और अपने WhatsApp को save करना चाहते हैं तो इस setting को जरूर enable करें आप मिलते हैं नेस्ट वीडियो में इस वीडियो गले इतना ही जैहिन जै भारत